हेलो भाई नमस्कार, आप लोग का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आप लोग देख सकते हैं इस गाड़ी का जो हम लोग फुल सर्विस करेंगे, ऑयल फिल्टर से लेकर के डीजल फिल्टर तक, और आप लोग को दिखाएंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा पर प्लीज़ भाई आप लोग देखिएगा ज़रूर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए यही वो गाड़ी है नई वाली जिसका सर्विस करेंगे। आइए तो शुरू करते हैं। देख सकते हैं ये भाई बोनट उठ गया है। ये देखिए वही गाड़ी है, सर्विस डेट इसका आ गया था तो सर्विस होगा। खुद से कैसे सर्विस करते हैं दिखाते हैं आप लोगों को। देखिए देख सकते हैं ये वही गाड़ी है 4x4। ये देखिए घुसा है भाई फिल्टर खोलने के लिए। ये रहा इंजन ऑयल फिल्टर, कंपनी अलग है, साइज वही है, देख सकते हैं। और ये फिल्टर का भी कंपनी अलग है पर साइज वही है। ये देखिए साइज वही है, देख सकते हैं। ये दो फिल्टर है हमारे पास, ये दो फिल्टर मिल चुका है इंजन ऑयल की, दोनों सेम साइज है, नंबर अलग अलग है क्योंकि कंपनी अलग अलग है इसके वजह से। बाकी आप इसको देख सकते हैं, एक कंपनी है, ये अलग कंपनी है, इसमें सोलह जीरो इकसठ है। और ये देखिए कंपनी अलग है, इसमें बावन इकतीस डबल जीरो है लास्ट में, क्योंकि कंपनी अलग है, क्योंकि लीटर साइज सेम है, लीटर साइज दोनों का सेम है, नंबर अलग है। और ऊपर का भी साइज जो फिल्टर का साइज है वो एक ही है, आटी की और उसकी वायरिंग की साइज एक है, सब कुछ एक है दोनों का, देख सकते हैं। सिर्फ कंपनी अलग होने के वजह से नंबर अलग अलग है। और इसमें जो लगा है ये देख सकते हैं सोलह जीरो इकसठ यही लगा है इसके इंजन में ऑलरेडी जो एजेंसी से आया है। तो हम लोग को पहले ये डालना था बावन इकतीस डबल जीरो वाला, लेकिन सेम नंबर मिल गया तो सेम नंबर हम लोग डालेंगे ताकि कोई दिक्कत ना करे, क्योंकि एजेंसी वाला सर्विस नहीं कर रहा है तो क्या नंबर अलग डालने से वो लोग बहाने बहुत ज़्यादा करते हैं, तो इसलिए सेम नंबर डालेंगे जो पहले था। ये देख लीजिए, देख सकते हैं सेम नंबर है। और पुराने वाले का भी दिखाऊंगा खोलने के बाद, अभी खोले नहीं है क्योंकि उसको जगह कम रहता है थोड़ा, तो फिल्टर खोलने के लिए पानी नहीं है तो उसको तोड़ के खोलना है। और तोड़ के कैसे खोलते हैं आप लोग को भी सिखाएंगे, आप लोग भी खोल सकते हैं।
चलिए देख सकते हैं, एक फ़िल्टर रख देता हूँ, सेम नंबर है वो डाल देंगे। इसको पैक कर देता हूँ, जैसा था वैसा रख देंगे। अगले बार फिर किसी गाड़ी में डाल सकते हैं, इसी में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो वापस इसको पैक कर देता हूँ एक फ़िल्टर को, सेम नंबर जो है। बाकी भाई साइज एक है, नंबर के वजह से सिर्फ वो था। देख लीजिए, ये डाल देता हूँ, इसको पैक करके वापस रख देता हूँ। और अपने पास जो सेम नंबर का था वो मिल चुका है ऑलरेडी। तो चलिए नीचे चलते हैं, फिर देखते हैं। ये अपना डीजल फ़िल्टर है, पहले इसको चेंज करेंगे। डीजल फ़िल्टर को क्या है कि मिला नहीं है, इसके लिए अभी वो गया है भाई ले आने, सुपरवाइज़र हमारा। तो देख सकते हैं इसको बिना तोड़े खोलना है, इसके लिए फैन बेल्ट लगा के खोल रहे हैं ताकि टूटे नहीं। देख सकते हैं ये भाई ऐसा तरीका लगा रहा है कि बिना तोड़े फिल्टर खुल जाए, ताकि कचरा उचरा हो तो पता चल जाए। अगर साफ फिल्टर हो तो वापस इसी को लगा देंगे। इसके लिए इसको आराम से खोलना है, प्यार से खोलना है, क्योंकि ऊपर जंग खा के चपक चुका है। और ऐसे भी सर्दी के मौसम में तगड़ा चपकर आता है, खुलता नहीं है हाथ से। बाकी तो गर्मी में हाथ से खुल जाता है। देख सकते हैं, कोशिश करते हैं अभी बिना तोड़े इसको खोल ले, बिना वो, क्योंकि वो इसका फ़िल्टर पाना भी नहीं है, उसमें क्या थोड़ी बैंड विंड आ जाती है। तो इसके लिए ऐसा जोर लगा के, मतलब ऐसे कुछ जुगाड़ लगा के खोलेंगे, लेकिन बिना तोड़े खोलेंगे, क्योंकि अगर ये फ़िल्टर हमको मिला नहीं है ये साइज़ का, और एक अगर तोड़ दिए तो फिर होगा नहीं, तो इसलिए बिना तोड़े खोलना है। कैसे भी खोलना है लेकिन तोड़ना नहीं है। ये भाई बहुत मेहनत कर रहा है देखिए खोलने के लिए, देख सकते हैं ये थोड़ा भी नहीं हिल रहा है यहाँ से, आखिर खुलेगा ऐसे ही। क्योंकि आप लोग कमेंट कीजिए तो बताएंगे कैसे खुलता है। ये पेचकस उचकस नहीं लगेगा, इसमें लगेगी रिंग पाना और फिर खुल जाएगी। तो रिंग पाना क्या अभी हम लोग के पास नहीं है, इसके लिए पट्टी पाना है, तो ऐसे कोशिश कर रहे हैं। बाकी मैं रिंग पाना लेके आता हूँ कहीं से, फिर डाल के इसको खोलेंगे।
फ़ैन बेल्ट में रिंग पाना पहना के फिर ज़ोर लगाया जाता है तो बिना तोड़े फ़िल्टर खुल जाती है, समझे। बाकी ये भाई कोशिश कर रहे हैं बिना तोड़े खोलने का। काफ़ी हार्ड टाइट हो चुका है, चपक चुका है ये फ़िल्टर अच्छी तरीके से। और सर्दी के मौसम में थोड़ा काफ़ी, मतलब थोड़ा नहीं, काफ़ी मुश्किल होता है इसको खोलना बिना तोड़े। और इस साइज़ का मिल जाता तो इसको हम ऊपर से पेचकस डाल के छः होल करके फिर खोल देते, आसानी से खुल जाता एक सेकेंड के अंदर अंदर। तो वो हम लोग इंजन फ़िल्टर मिला है, उसका वीडियो आप लोग को दिखाऊंगा, इसी वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक, तो आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर फ़िल्टर पाना ना हो और फ़िल्टर उसी नंबर का है, उसी साइज़ का, तो आप उसको किस तरीके से तोड़ के खोल सकते हैं पेचकस की मदद से, देखिएगा आप लोग। बस वीडियो में लास्ट तक बने रहे। तो ये क्या है, ये हो चुका है। मैं अभी जाता हूँ और वो लाता हूँ रिंग पाना और फिर खोल के देखिए, मैं खोल दिया, खोल चुका,
तब चबिया देबा हो ओमे अंदरवा चाबी बा गड़िया के तनी चाबी।
खोल चुका। और उसके बाद में देख सकते हैं आप लोग, ये सेम साइज़ है, कंपनी अलग है फ़िल्टर की। इस तरीके से मैंने खोला था, ये रिंग पानी के अंदर फ़ैन बेल्ट डाल के आप लोग देख लिए, ये तरीका था। और कंपनी अलग है, बाकी नंबर सेम है। वो टाटा का फ़िल्टर है और ये दूसरे कंपनी का है, नंबर सेम है, साइज़ उतना ही है, जितना लीटर का ये है उतना लीटर का वो भी है। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा तो मैं बताऊंगा ये कितने लीटर का इंजन फ़िल्टर लगता है इसमें और कितने लीटर का ऑयल, ये डीजल फ़िल्टर लगता है, इंजन ऑयल फ़िल्टर। और ये मैं कमेंट में बताऊंगा आप लोग को। बाकी देख सकते हैं फुल सर्विस कैसे किया जाता है। और वापस इसको कसना हो तो आप हाथ से कस सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। एक बार साफ़ करके आप लोग छोड़ दीजिए ताकि वो पंप मारने के समय डीजल उजल कहीं से लीकेज होगा तो पता चल जाएगा। तो देख सकते हैं अच्छी तरीके से इसको हाथ से टाइट कर देते हैं जितना हो सके। और फिर दूसरे दिन भी गाड़ी कुछ देर चलाने के बाद, गर्म होने के बाद उसको थोड़ा टाइट कर देंगे। ये देख सकते हैं मैंने पुराना वही इसका फ़िल्टर का रबर जो था वायरिंग वही डाल दिया हूँ, नया वाला निकाल दिया हूँ। तो नया वाला इसमें रख देता हूँ पुराना में। अगर लीकेज हुआ तो फिर वापस इसको डाल सकते हैं, क्योंकि ये फ़िल्टर कोई कचरा इसमें भरा नहीं है। देख सकते हैं ध्यान से, ये देखिए ये वायरिंग को वापस बिठा दे रहे हैं। बिल्कुल फ़िल्टर साफ़ है, सिर्फ इसमें थोड़ा नीचे की तरफ पानी था तो नीचे वो कैप आता है, वो उसको खोलने के बाद में वो पानी अच्छी तरीके से निकल जाता है। इसमें देखिए पाइप डाला है, उसमें पाइप नहीं डाला था नीचे से निकालने के लिए। अब चलिए इसमें हम लोग करते हैं, इसे नट को भाई खोल दिया था तो इसको मैं करता हूँ टाइट।
अच्छी तरीके से, ताकि और नीचे से डीजल उठा ले, क्योंकि फ़िल्टर में मैंने डीजल नहीं डाला हूँ। डीजल हम लोग के पास अलग से था नहीं, निकालने का व्यवस्था था नहीं, तो इसलिए इसको अच्छी तरीके से टाइट कर देते हैं पहले, ताकि पंप मारने पे वो उठा ले डीजल। उठाने के बाद कुछ देर छोड़ देंगे, क्योंकि फ़िल्टर जो है भाई सूखा रहता है, तो क्या है वो सोखता है, पेपर रहती है अंदर। तो अच्छी तरीके से टाइट करके इसको देख लेना है भाई। अच्छी तरीके से टाइट करने के बाद ये भाई देखिए पंप मार रहा है। फास्ट पंप थोड़ा मारना पड़ता है, अगर फ़िल्टर में अपना डीजल नहीं डालते हैं तो पंप को थोड़ा फास्ट मारिए, डीजल उठा लेगा, कोई दिक्कत नहीं आता है। ठीक है, अगर नहीं उठा रहा है तो फ़िल्टर को वापस खोल के उसमें डीजल भर के और फिर वापस फिट करके और पंप मारिए, तो एक मिनट में उठा लेगा, एक सेकंड में उठा लेगा। ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए, ये थोड़ा ढीला आदमी है पंप मारने में, क्योंकि अधिकांश जिसका शरीर भारी होता है वो काम करने में उसकी हालत ख़राब हो जाती है, बैठना उठना मुश्किल हो जाता है। देख रहे कितना आराम से मार रहा है। मैंने इसको बोला हूँ फास्ट मारो, लेकिन आराम से मार रहा है, पर कोई दिक्कत नहीं, उठा लेगा, क्योंकि अभी इसकी <clears throat> जो फ्लिप पंप है वो सही है, घिसा उसा नहीं है, तो धीरे भी मारेगा तो उठा लेगा डीजल। वो देख सकते हैं ये डीजल उठा ही लिया है। थोड़ा एक बार लीकेज करते हैं और फिर निकालते हैं। ये देखिए आ गए, ये कोई बोल्ट गिर गया है, दिखा रहे हैं बोल्ट गिर गया है, टाइट कर दो इधर भी। ये मस्ती कर रहे हैं भाई, बोल रहे छोटा सा नट दे क्या कि बड़ा सा दे। ये देखिए मस्ती भी इसमें जारी है, क्योंकि भाई ड्राइवरी ऐसा चीज़ है बिना मस्ती किए मन नहीं लगता है। तो देखिए कुछ भाई ने किया है, ये उधर उधर मुंडी घुमा के देख रहा है, पंप नहीं मार रहा है। <laughs> कि कुछ गड़बड़ तो ये लोग नहीं कर रहे हैं, देख सकते हैं ध्यान से। तो मजाक मस्ती चलते रहता है, क्योंकि इसके बिना भाई काफ़ी बोरिंग लगता है और कोई है ही नहीं, वापस में ये लोग मजाक मस्ती करते रहते हैं। और देखिए खड़ा हो गया भाई, उसने <laughs> पंप मार चुका है ऑलरेडी। मैं इसको और बोलता हूँ थोड़ा मारे ताकि अब पूरा हार्ड हो जाए, क्योंकि थोड़ा रुक रुक के हार्ड होने के बाद थोड़ा रुक के मारना पड़ता है, क्योंकि सूखा फिल्टर लगाए थे ना इसके वजह से। तो चलिए अभी ये हार्ड हो चुका है, अपना एयर भी इसमें से निकाल दिए हैं, थोड़ा सा नीचे से निकाल के देखेंगे क्योंकि वो ज़रूरी होता है भाई, उसको निकाले बिना दिक्कत आती है बाद में।
ये वही गाड़ी है जिसका शॉर्ट लग रहा था वायर में, अर्थिंग वायर कमज़ोर डालने के वजह से। तो मैंने इसका शॉर्ट निकाला था और एक्सीलेटर वायर गल जल जा रहा था बार बार और टूट जा रहा था। तो भाई जिस गाड़ी, जिसके पास ये गाड़ी है, चाहे जो भी ड्राइवर भाई ये चला रहे हैं, तो इसको क्या करें, ध्यान से अर्थिंग को या तो लंबा उसके इंजन तक डाल दे, चेचिस में नहीं रखना है। चेचिस में रखने की वजह से एक्सपायर करेगा और एक्सीलेटर वायर जल जाएगा ये गाड़ी का। पहले जो वीडियो डाले थे आप लोग देखे होंगे, उसमें ही था एक्सीलेटर वायर जो ये बार बार जल जा रहा था इसका। तो मैंने जब से चेंज किया हूँ तब से इसका एक्सीलेटर वायर देख सकते हैं आप लोग, यहीं पे है। ये देखिए नया जो डाले हैं बिल्कुल नहीं जल रहा है, ना ही तो वो इसमें करंट चारों तरफ फैल नहीं रहा है, पहले फैल जाता था ना। देख सकते हैं ये है, नंबर अलग है पर साइज वही है। ये देखिए अभी गया है फ़िल्टर खोलने इंजन ऑयल का, और देखते हैं। ये तो इंजन ऑयल का हाथ से खुल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर ये जो गाड़ी चलाता है वही ड्राइवर है, देखते हैं खोल सकता है कि नहीं। तो भाई वीडियो देख के अगर सीखना है आप लोग को गाड़ी को कैसे सस-, सर्विस करते हैं और कैसे अपना फुल सर्विस देते हैं, या कोई छोटा मोटा रिपेयरिंग खुद से करना सीखे ताकि कहीं फंस जाए गाड़ी लेके तो खुद से सही कर सकते हैं। देखिए वो कपड़ा से थोड़ा साफ़ कर रहा है क्योंकि डीजल गिर गया, हाथ स्लिप मार रहा है। उसके बाद में ये खोलेगा हाथ से ही, नहीं खुलेगा तो पेचकस से वो अपना तोड़ के फ़िल्टर को खोलना है, ठीक है। तो देख सकते हैं फ़िल्टर जो मैंने पहले लाया था, जो पहले ऑलरेडी आप लोग को दिखा चुका हूँ, साइज़ सेम है पर नंबर अलग है, तो कोई दिक्कत नहीं है। फ़िल्टर ये भी मिल गया हमें, तो अभी वो हाथ से खोल रहा है, देख रहे खोल पा रहा है कि नहीं। तो भाई देख सकते हैं आप लोग, रिपेयरिंग करना खुद से सीखना है तो हमारे चैनल को DrivingTrick को सब्सक्राइब करें ताकि ये वीडियो आप लोग तक पहुंचता रहे हमेशा। ये देखिए, देखिए ऊपर से भी देखने से पता चल जाएगा और साइड से भी और चाहे नीचे से कि इंजन फिल्टर कौन सा है, इंजन ऑयल फिल्टर कौन सा है और ये अपना डीजल फिल्टर कौन सा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे वार्निंग लिखा हुआ है, ठीक है। और इस तरफ कंपनी का नाम और ये नंबर लिखा है, यही नंबर डाला जाता है इसमें, देख लीजिए लिखा हुआ है ऑयल फिल्टर और नंबर और कंपनी का नाम। देखिए वो भाई घुसा है खोलने के लिए, देखते कब तक खोल रहा है।
डीजल फिल्टर तो हो गया चेंज, बाकी जो था थोड़ा मोड़ा फोल्ड वो सब भी हो गई सही। नट बोल्ट ढीले थे वो भी टाइट कर दिए गए। ये भाई भीरा है, बहुत मेहनत कर रहा है, पर देख सकते हैं शरीर भारी होने के वजह से इसका भी दिक्कत हो रहा है। तो ये बार बार अकेला कर नहीं पा रहा है, तो हेल्प मांगने आ रहा है हम लोग के पास। और एक चीज़ दिखा रह सकते हैं, ये पिछले बार मैंने ये डाला था, ये देखिए ये कहाँ वहीं जैसे मैंने करके छोड़ा था वैसे के वैसे है। तो पिछले वीडियो में आप लोग देखे होंगे, ये आदमी रहा, ये चलाता है गाड़ी को। तो मैंने ये डाला था यहाँ पे, ये स्विच को इधर थोड़ा घुमा दिया था क्योंकि बेस बोर्ड मुझे खोलना था और इसमें चाबी अटक रहा था, तो ये स्विच डालनी थी सेल्फ वाली। ये दे सकते हैं, ये स्विच मैंने डाला था ये, क्योंकि ये चाबी अटक जा रहा है इसमें, तो ओरिजिनल चाबी इसलिए चाबी चेंज नहीं की है, उसमें सिर्फ स्विच डाल दिए। तो इसको करना कुछ नहीं था भाई, इसको वापस जैसे था वैसे घुमा देना था दाहिने साइड, ताकि हॉर्न बजाने में देखिए ये ऐसे कर देना था हल्का सा, अपने जगह पे वापस आ जाता जैसे पहले था। पुराने वीडियो में देख सकते हैं, अपर डिपर और इंडिकेटर देने में राइट साइड पे रहेगा तो आसान रहता है, पर वो इधर से हाथ डाल के या इधर से हाथ डाल के वो इंडिकेटर दे रहा था, हॉर्न बजा रहा था, इधर से इंडिकेटर दे रहा था, अपर डिपर भी इधर से कर रहा था। ये देखिए यही आदमी है, देखिए वीडियो बना रहा तो मुंह छुपा के भाग रहा है, इधर उधर छुप रहा है, दाढ़ी बाल पक गया है, पर इसका दिमाग जो है बच्चे जैसा है, कोई मिल गया पिक्चर के तरह। देख सकते हैं कितना बातें बनाने में बहुत आगे है और टाइम पास करने में सिर्फ तीस मिनट लगता है भाई सर्विस करने में, पर ये बंदे के वजह से इतना लंबा वीडियो बना है। और इत-, क्योंकि ये तो काफ़ी टाइम भाई, काफ़ी टाइम देखिए भाग रहा है, बोल रहा है मोबाइल फोड़ दूंगा अगर वीडियो बनाया तो उधर जाके। तो ये काफ़ी टाइम लगा दिया इसने सर्विस करने में। और ये गाड़ी यही चलाता है, अगर हम लोग चलाते तो दो मिनट में सर्विस कर देते। देख सकते हैं ये, ये देखिए। तो आइए आप लोग को दिखाते हैं, ये फिल्टर खोल रहा है तोड़ के, खोल नहीं पा रहा है देखिए थोड़ा सा, क्योंकि ये छेद कर गया है। क्योंकि भाई ये फिल्टर अगर आपको कोई भी फिल्टर, डीजल फिल्टर या ऑयल फिल्टर आपको खोलना हो तो वापस आर पार पूरा छेद कर देना है बीचों बीच पेचकस से कहीं पे भी, और फिर उसको घुमा देना है स्पेस जिधर जगह है उधर, और फिर निकाल के फिर वापस से छेद कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ा सा किया है और घुमा रहा है, पर वो नहीं घूमेगा, दब जाएगा। अगर आर पार आप उसको छेद करते हैं तो आसानी से घूम जाएगा। ये देखिए इसको मैं बोल रहा हूँ भाई वापस देखिए, इसको हम्बर पकड़ने का भी पता नहीं है, पता नहीं ड्राइवर कैसे बन गया। इसको सीधा मारना चाहिए, पर उसके पेंदी से नहीं, मुंडी से नहीं मार रहा है, हम्बर को करवट मार रहा है, प्यार प्यार से ठोक रहा है कि टूट ना जाए। वो हम्बर को तोड़ना ही है उसको, फिल्टर को। ये देखिए ये घूम गया, अब इसको वापस इधर टाइट करवाऊंगा क्योंकि इसने थोड़ा सा लगाया था तो बैंड हो रहा है। और इसको मैं बोलता हूँ पूरा वापस अंदर ठोक देना है फ़िल्टर को, आर पार छेद हो जाएगा भाई तो सपोर्ट करता है, सपोर्ट करेगा। एक बार खुल गया उसके बाद आप हाथ से खोल सकते हैं आसानी से। तो ये देखिए ये हाथ से खोल रहा है, अभी ये ठोक रहा है, अभी अभी सही अंबर चला रहा है, देख सकते हैं। अभी इसको मैंने रोला रेला हूँ तब जाके सही अंबर चला, अभी हो गया। अभी देखिए एक चुटकी में एक सेकेंड में भाई फिल्टर तोड़ तोड़ के आप खोल सकते हैं। देखिए खोल दिया, अब हो गया। अब ये हाथ से एकदम प्यार से खुल जाएगा। अब इसको क्या करना है, पेचकस को वापस निकाल देना है बाहर, क्योंकि अंदर बहुत जगह कम होती है, घूम नहीं पाएगा पेचकस लेके। तो देख सकते हैं हाथ से खोल रहा है, खुल गया। ये तो ऐसे भी हाथ से खुल जाता है, पर ये पता नहीं क्या किया, इसको नहीं खुल रहा था। तो चलिए अब ये फिल्टर देख सकते हैं, इस ये नंबर जो आपको दिखाए थे पहले नया मिल चुका है।
चाबिया दो ना हो रूमवा का।
ये देखिए सेम नंबर का, सेम नंबर का है ये, और ये सेम नंबर का है, इसलिए हमने तोड़वा के खोलवा दिया।
कौन चाबी हो गाड़िया का?
तो आपको भी अगर सेम नंबर का फ़िल्टर मिलता है तो आप तोड़ के खोल सकते हैं, वरना बिना तोड़े खोलिए और कचरा उचरा है तो साफ़ करके फिर से लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। या फिर बिना साफ़ किए भी लगा सकते हैं अगर गंदा नहीं है तो। तो चलिए वापस नया फ़िल्टर में ऑयल भरते हैं, इंजन ऑयल, और फिर उसमें फिट करते हैं। तो देख सकते हैं ये उसकी कॉपी इसने अंदर दबा दी है, इसको बाहर निकालना पड़ेगा, नहीं तो ऑयल हमारा बाल्टी के ढक्कन में ही अटक जाएगा। तो वापस इसको ढक्कन को कसवा करके कॉपी इसका जो है बाहर नहीं खिंचवाते हैं, फिर ढक्कन खुलवाएंगे। ये देखिए खींच देना है इसे, फिर ढक्कन को खोल देना है, हो गया। देख सकते हैं इंजन ऑयल पंद्रह डब्लू चालीस है और पंद्रह डब्लू चालीस ही डालना चाहिए, तभी जाके ज़्यादा ताकत करती है गाड़ी, और वो इसी गाड़ी के लिए आता है। तो चलिए देख सकते हैं इंजन फ़िल्टर है ये, ऑयल फ़िल्टर। तो इसको ऑयल भर देते हैं ताकि अपना कोई दिक्कत ना हो ऑयल खींचने में, इसका कचरा जो हो इसमें नहीं खींच ले अंदर वाले साइड में, क्योंकि बाहर साइड में वो अपना फ़िल्टर करता है। दो इसके छोटे छोटे जो साइड वाले होल है और मेन होल जो बीच वाली है, इसमें अंदर जाता है ऑयल और उससे बाहर आता है, तो इसके लिए ये फ़िल्टर करता है, समझे। तो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा डालना है, क्योंकि ये पेपर का रहता है अंदर में तो वो सोखेगा। तो ऑयल आप लोग धीरे धीरे डालिए, नहीं तो ये अचानक एक बार डालने से क्या होगा कि वो भर जाएगा। देखिए भर गया है, पर ये है नहीं भरा हुआ, क्योंकि ये सोखेगा, सोख के पूरा नीचे चला जाएगा। देखिए ये देखिए पूरा नीचे चला गया, देख सकते हैं। तो ये चीज़ है क्या, थोड़ा रुक रुक के उसमें भरना पड़ता है।
प्यार से धीरे धीरे भरते रहिए। देख सकते हैं ये प्यार से पूरा भर देना है रुक रुक के। तो मैं रुक रुक के भरवा रहा हूँ, सोख ले पूरा अच्छे से, फिर डलवाऊँगा थोड़ा। तो अभी सोख लिया है, चलिए फिर थोड़ा और डालते हैं इसमें। देखिए, और ये भी सोख लेगा भाई, ये फूल होता है पर सो सोखता बहुत है। जितना है ना इसकी कैपेसिटी उतना इसको तो चाहिए ही। और ये सोख लेगा तो खुद ही अपने आप फुल हो जाएगा और भारी भी हो जाता है फ़िल्टर। अगर ऐसा फूल दिखे और भारी ना हो तो समझ लेना भाई वो हवा बना रख के अंदर रखा है, सोखा नहीं है। तो इसमें हवा ना बनाए, आपको रुक रुक के भरिएगा तो वो सोख लेगा, खाली नहीं, नहीं बचेगा। तो आप ऊपर से क्या है ऑयल डालिएगा इंजन के अंदर, तो इसमें क्या है इंजन के अंदर कम नहीं पड़ेगा, बराबर आपको साढ़े नौ लीटर ऑयल डाल के छोड़ देना है। साढ़े नौ नहीं साढ़े आठ लीटर, तो नौ लीटर अपना चला जाएगा, या फिर आठ लीटर भी डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, चीना से नीचे भी रहेगा तो दूसरा चीना से। तो ये देख सकते हैं ये सोख रहा है कैसे। अभी चलिए थोड़ा और डालते हैं, इसको फुल करना है अपने। तो भाई ऑयल जो है आप पंद्रह डब्लू चालीस डालना है। दूसरी चीज़ आपको बता दूँ, इसमें ये देखिए सोख गया तो और थोड़ा डालते हैं, ताकि वहाँ अपने गेज में डालने के बाद नापेंगे तो ऑयल हमारा इंजन का कम नहीं होगा। आप देखिए, ये देख सकते हैं अब ये फुल हो चुका है। तो चलिए अब ये नहीं सोखेगा, चलिए इसको इधर चलते हैं और ये भाई से फीस फिट करवाते हैं। आपको फिट करते समय ध्यान रखना है सीधा होना चाहिए फ़िल्टर, और अच्छे से साफ़ कर ले उसको, कचरा वचरा कुछ ना हो, नहीं तो कचरा होने के वजह से समझिए एक, एक मिट्टी भी भाई चपक गया ना उधर वो रिंग के ऊपर आ जाएगा तो फिर वो लीकेज करेगा या फ़िल्टर खुल सकता है वाइब्रेट करके। तो अच्छे से साफ़ करके फिर उसको चूड़ी पहले सीधे के तरफ चलाए, फिर उल्टा उधर जिधर टाइट करना है उधर चलाए, फिर बराबर वो सीधा सीधा ले ले। तिरछा फ़िल्टर को टाइट नहीं करना है, नहीं तो फ़िल्टर का आटी भी ख़राब होगा और वो जो सपोर्ट कसने वाला आता है उसका भी आटी ख़राब हो जाएगा। तो भाई पूरा सेट इसका चेंज करना पड़ता है जिसमें फ़िल्टर अपने कसते हैं, सेट करते हैं, क्योंकि आटी उसका बनेगा नहीं, ना ही कोई बोल्ट है उसमें, वो होल रहता है जो इंजन में अपना ऑयल जाता है। देख सकते हैं कपड़ा से साफ़ करवा के फिर, ताकि वो स्लिप ना मारे हाथ, और उसको अच्छे तरीके से टाइट करना है। और हाथ स्लिप मारे तो थोड़ी सी मट्टी लगा लेनी है।
देख सकते हैं ये सोच रहा है अभी टाइट करूँ या ना करूँ। इसको बोला हूँ थोड़ा मट्टी लगा ले भाई ताकि स्लिप ना मारे, पर ये सुन नहीं रहा है, ऐसे ही टाइट कर रहा है जैसे बच्चों वाली खेल हो। भाई गाड़ी है तो गाड़ी में मरानी पड़ती है जब भी गाड़ी चलती है। तो ये देखिए अब ये विश्वास किया, इसको अभी पता चला कि हाँ हाथ स्लिप कर रहे थे, मट्टी लगा रहा है। मट्टी लगा के हाथ को झाड़ लेना है, फिर उसमें बराबर देखिए अब देखिए कितना अच्छे से टाइट हो रहा है भाई, पाना की कोई ज़रूरत नहीं, हाथ से ही टाइट होता है। इंजन ऑयल फिल्टर और डीजल फिल्टर हाथ से ही अच्छे से टाइट हो जाता है, खुल भी जाता है अच्छे से। पर सर्दी में थोड़ा दिक्कत होता है क्योंकि उसमें ओरिंग रहता है, वो हार्ड हो जाता है, तो इसके लिए दबाव बना के रखता है तो नहीं खुलता है। बाकी देखिए हाथ थोड़ा और नीचे करके टाइट करेगा तो अच्छे से टाइट होगा। पर भाई ध्यान रखना है अच्छे से सीधी तरीके से लगाना है फिल्टर, तिरछा ना हो, तिरछा होगा तो आटी चली जाएगी, आटी चली जाएगी तो बहुत मुश्किल होगा, गाड़ी मालिक भी आपको खिसियाएगा। ये देखिए मट्टी लगा रहा है अच्छे से और अच्छे से टाइट करेगा। ये देखिए टाइट कर रहा है और भाई अच्छे से टाइट कर, अगर खुल गया फिल्टर ना तो इंजन सीज हो जाएगी भाई। रास्ते में अगर चल रहे हैं, अगर फिल्टर खुल के गिर गया आपको पता नहीं चलेगा कब गिरा। तो भाई हमारे DrivingTrick चैनल को ऐसे ट्रिक जानने के लिए सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें और ड्राइवर भाई के पास पहुंचाएं कैसे सर्विस किया जाता है। आप खुद से गाड़ी का सर्विस कर सकते हैं। तो आइए भाई कैप खोलते हैं ऊपर वाला, और यहाँ से इंजन ऑयल डाला जाता है, आप लोग को पता ना हो तो भाई वीडियो देख के सीख सकते हैं। ये देखिए थोड़ा ये ठोक लेना है, चाहे पक्कड़ से घुमा देना है, खुल जाती है आसानी से। अब इसमें अपना कुप्पी उप्पी कुछ लगा लेना है ताकि ऑयल बाहर ना गिरे डब्बा उठाते समय। आप देखते हैं भाई से इंजन ऑयल डलवा के, हम लोग तो बिना कुप्पी के डाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती क्योंकि धार बना के डालना पड़ता है। तो चलिए अब पूरा मतलब जो भी सामान इसका चेंज करना था कर चुके हैं। अंदर नीचे जो एक नट रहता है जहाँ से अपने इंजन ऑयल निकालते हैं, वो नट भी टाइट कर चुके हैं। मैंने उसका वीडियो नहीं बनाया क्योंकि भाई वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है ऑलरेडी। और इंजन ऑयल कहाँ से डालते हैं, कैसे डालते हैं, देखने के लिए आप लोग पूरा वीडियो को देखिएगा तो पता चलेगा। और कितना डालते हैं और डालने कितना डालने के बाद छोड़ देना है, वो गेज उधर नापने वाला है तो नाप के भी दिखाएंगे कितना कम ही आपको छोड़ना है, क्योंकि वापस भाई जो इंजन ऑयल ऊपर से डालेंगे वो ऊपर अटका रहता है तो वो थोड़ा नीचे जाता है। तो अगर इंजन ऑयल ज़्यादा हुआ तो ध्यान रखिएगा भाई, गाड़ी जो है अपने आप बिना रेस दिए, बिना एक्सीलेटर दबाए भाई 2500 एम्पियर के जगह पर 3000 एम्पियर के जगह पे वो 10000 एम्पियर अपने आप पकड़ लेगा, गाड़ी बंद नहीं होगी, चाहे कितना भी आप स्टॉपर यार खींचिए। अगर आप लोग इंजन ऑयल गलती से अगर ज़्यादा डाल दिए, अगर इस तरीके से गाड़ी आपकी रेस पकड़ लेती है तो सिंपल सी उसकी एक ही उपाय है, डीजल पाइप को खोलना है या नीचे टंकी के अंदर कुप्पी दिया रहता है उसको बंद करना है, तभी आपकी गाड़ी बंद होगी। अन्यथा वो डीजल वो गाड़ी आपका डीजल खींचता रहेगा और रेस पकड़ता रहेगा। तो सिंपल सा बोनट को ऊंचा कीजिए और जहाँ से अपना मेन पाइप गया है फिल्टर से पहले पहले वो पाइप को खोल देना है। खोल को ऐसे बाहर भी नहीं निकालेंगे तो भी बंद हो जाएगा, सिर्फ खोल के ढीला करके छोड़ देना है ताकि एयर उठा ले, एयर लेके गाड़ी बंद हो जाएगी। अगर सोचेंगे आप कि हम स्टॉपर वायर से गाड़ी बंद कर दे, भाई मैं लिख के देता हूँ किसी भी हाल में गाड़ी बंद नहीं होगी अगर इंजन ऑयल आप ज़्यादा डाल दिए तो। रेस पकड़ लिया, गाड़ी चालू करने का समय नहीं पकड़ेगा, वो एक दो घंटे चलाने के बाद पकड़ता है भाई, बहुत ज़्यादा रेस हो जाएगा अपने आप। कोई भी गाड़ी में इंजन ऑयल ओवर डालने के बाद वो रेस पकड़ लेता है। तभी हम लोग इसमें इंजन ऑयल डालेंगे आठ लीटर, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग फिल्टर में डाल चुके हैं, वो फिल्टर में देखे हैं तो आठ लीटर और पौने लीटर का मतलब एक लीटर का है वो फिल्टर, पर उसमें क्या थोड़ा फूल हो गया था, पर पेपर ऊपर है तो उसमें फिल्टर थोड़ा सोखता है, सोखेगा, इसलिए हम लोग आठ लीटर डालेंगे। उसके बाद में गेज मार के देखेंगे कितना कम है, उसके बाद में हम लोग छोड़ देंगे, गाड़ी को चलाएंगे, कल सुबह देखेंगे, रात भर बंद रहेगी। अभी तो ये ऑयल डालने के बाद गाड़ी चालू कर देंगे अपना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर सुबह में जब गाड़ी बारह दस बारह घंटे बंद रहेगी फिर चेक करेंगे, अगर कम है तो डालेंगे, अगर कम नहीं है तो नहीं डालेंगे। अगर ज़्यादा हुआ तो भाई जहाँ से अपने इंजन ऑयल निकाले थे पुरानी वाली, वहीं से इंजन ऑयल को निकाल देना है, नहीं तो बड़ी सी फोल्ड पकड़ लेगी आपकी गाड़ी में, आपको समझ में नहीं आएगा रेस कहाँ से जा रहा है। एक्सीलेटर वायर आपको लगेगा फंस गया है, पर फंसेगा नहीं, वो रेस ज़्यादा हो जाएगा। उसका एक ही उपाय है, वो चौक से भी बंद नहीं होती है, डीजल पाइप खो खोल देना है। मेन जहाँ से फिल्टर के पास से गया रहता है वहाँ से खोलना है, नीचे से नहीं खोलना है, क्योंकि वहाँ से खोलेंगे तो जितनी फिल्टर का डीजल रहेगा उतना तो चलेगा, उसके बाद बंद होगा, पहले बंद नहीं होगा। तो फिल्टर से बाद वाला अपना पंप वाला पाइप खोलना है ताकि गाड़ी तुरंत बंद हो जाए। बंद हो जाए, ठंडा होने के बाद इंजन ऑयल कम कर देना है, फिर चालू कर देना है, कुछ नहीं होगा भाई आपके गाड़ी में, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देख रहे हैं ये मैं उतना डलवा चुका हूँ आठ लीटर ऑयल, और इसमें ऑयल बचा दिया हूँ दो लीटर तक, ऐसा डेढ़ लीटर तक। आप गेज को चेक करते हैं, गेज में देखते हैं कहाँ तक है, तो देख सकते हैं आप लोग इसको उतना ही आ रहा है।
दो बिंदु होता है, इसके ऊपर वाला बिंदु के नीचे थोड़ा है, वहाँ तक आ रहा है। तो वापस लगा देते हैं और एक बार और देखेंगे। तो ये देखिए बिंदु के नीचे तक आ रहा है। अब रहने देते हैं क्योंकि अब आयल डालेंगे तो ओवर हो जाएगा। ठीक है, तभी वापस साफ करके इसको लगा देते हैं। तो देख सकते हैं भाई इंजन लेवल ऑयल का नाप लिए, ऑयल का लेवल बराबर आ रहा है। इसको करते हैं फिट। देख लिए, अब गाड़ी को करते हैं चालू, फिर देखते हैं।
टाइट हो गई
देख सकते हैं आप लोग, एक गाड़ी के मारता हूँ सेल्फ इधर से, थोड़ा पंप मरवा दे रहे क्योंकि वो उतर गया।
चालू करी।
ये बटन लगा दिया हूँ, यहाँ से सेल्फ मारता हूँ,
अरे तो खोलो के बंद का देला खोला मारे के पड़ी चालू कर दे।
देख सकते हैं
पंपवा खोल नहीं यार, पंप का कस दिया, खोल के रख, मारते रहो।
ये मारते हैं सेल्फ, ये लग गई सेल्फ। ये देखिए, ये थोड़ा पंप मार के हार्ड कर देना है क्योंकि वो फिल्टर सूखा रहता है। ऑलरेडी हम लोग फिल्टर में डीजल डाले ही नहीं थे। तो देख सकते हैं पहले से गाड़ी का काफ़ी आवाज़, साउंड और चाल, मतलब इंजन चालू करने से ही पता चल जाता है भाई अलग हो गई सर्विस करने के बाद। देख रहे हैं आवाज़ बिल्कुल बदल गई इसकी।
टाइट करो, हार्ड करके टाइट करके तब कसो।
देख रहा हूँ कि सुनाई दे रहा है आप लोगों को आवाज़ बिल्कुल चेंज हो चुकी है इसकी।
बस बोनट गिरा दो राजू, तुम्हारा वीडियो फेमस कर देंगे।
ये गाड़ी चालू है, पहले से हल्की आवाज़ आ रहा है, पहले दब के आ रहा था।
लौकत ना बा।
ये देखिए चालू है गाड़ी। फिर देख रहे हैं डीजल का लीकेज वीकेज तो नहीं, कुछ नहीं है, बिल्कुल ओके है।
चलो सही बा, बोनट गिरा दो।
साउंड देख लीजिए एकदम हल्का आ रहा है।
सही बा, बोनट गिरा दो, तार गाड़ी हो गई फुल सर्विस।
तो भाई फुल सर्विस हो चुका है इस गाड़ी का, देख सकते हैं आप लोग। लास्ट तक वीडियो देखने से आप लोग को ये फ़ायदा हुआ सर्विस कैसे करते हैं आप लोग को जानकारी मिल चुका होगा। जितने ड्राइवर भाई हैं हमारे वीडियो को डाउनलोड कर ले, सेव कर ले, अगर कोई भी मिस्टेक हो तो देख सकते हैं। देखिए ये गाड़ी हो गया अपना सर्विस।
यही जो गाड़ी है अपना, ये भाई सामान वामान सब समेट रहे हैं और गाड़ी चालू करके देखेंगे। अब इसकी साउंड वाउंड सब बदल चुकी होगी पहले से, देख सकते हैं। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिए भाई जल्द से जल्द, और ऐसे मज़ेदार ट्रिक के लिए देख सकते हैं। बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में अगले ट्रिक के साथ। नमस्कार भाई लोग, बस इतना ही।